नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे कोई भी hard copy text को soft copy text में कैसे बदला जाए कैसे convert किया जाए एक तरह से हम बोल सकते हैं कि paper से बने हुई book के text को आप एक छोटे से pen drive में समा सकते हैं तो आईए बीना समय गवायश शुरू करते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले जाना है हमें play store में और play store से आपको एक application लेना है जिसका नाम है office lens, office lens काफी अच्छी application है देखिए आप 5 million इसके download हैं यानि के 50,4.6 इसके stars हैं तो मैंने ओलेड़ी यहां पर download कर चुका हूं मैं और इसको करेंगे open जैसे यह आप open करेंगे दोस्तों तो आपके सामने camera कुल जाएगा और फिर camera open होने के बाद में आपको जो भी text का hard copy से soft copy transfer करना है उसकी आप फोटो लेंगे फोटो लेने के समय ध्यान रखे कि यह जो आपकी फोटो है वो बिल्कुल ही ब्लर ना हो फोटो का फोकस अच्छे से ले और फिर यहाँ पर जो रैड ऑप्शन है वहाँ से आप आपकी टेक्स्ट की फोटो ले सकते हैं अगर आपको फोटो ब्लर हो गई या अच्छी नहीं आई या कुछ गलती हो गई तो आप रिप्लेस ऑप्शन में जाईए और फिर से आप के अनुसार आप फोटो ले लीजिए इसे अब यहाँ पर साइड लेफ्ट साइड में कॉप्शन है क्रॉप का तो क्रॉप करने पर आप इमेज है या कुछ भी अन्वॉन्टेड टेक्स्ट है उसको आप रिमूव कर सकते हैं ऐसे इतना भी ठीक है काम हमारा हो जाएगा ओके दिया ओके देने के बाद आपको कुछ इस तरह से हमारा पिक्चर बन चुगा है क्रॉप करने के बाद अब आप करिए सेव सेव करने के बाद मैं आपको एक पेज दिखेगा जिसके अंदर अलग अलग अप्शन्स हैं यहां पर word files मेरा already selected है क्योंकि मैंने MS word की application डाउनलोड कर दी है आप भी आपको भी इस process के लिए MS word की application डाउनलोड करनी होगी for android version और फिर आप आप चाहें यहां पर तो आपकी फाइल का नाम बदल सकते हैं जैसे अभी हम रख देंगे इसको सेफटी रूल्स आप चाहें तो बदलें अभी या चाहें तो बाद में भी बदल सकते हैं कोई ज़रूरी नहीं है तुरंत ही बदलना ठीक है सेफटी रूल्स ओके दे दीजिए अब आपकी फाइल जो है वो ट्रांसफर हो रही है प्रोसेस इस गएंग ओन टेप टू ओपन आ गया बस आप टेप टू ओपन कीजिए कुछ ही सेकंड के अंदर आपकी जो फाइल है वो शो करना शुरू हो जाएगी देखिए आपकी जो सॉफ्ट कॉपी है वो रेडी हो चुकी है यहां पर जो फोटो हमने यहां पर हर्ड कॉपी की ली थी सेम तू सेम ध्यान से देखिए दोस्तों सेम तू सेम कॉपी आपको यहां पर मिल रही है सॉफ्ट कॉपी आप देखिए यहां पर आप चाहें तो यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं यानि की देखिए यहां पर मेरा की प्ट वर्क कर रहा है आप चाहें तो कोई टेक्स्ट पो select करके जैसे bold कर दिया underline कर दिया italy कर दिया या font का color change कर दिया जैसे की कुछ भी जैसे हम changes कर सकते हैं anyways तो ये तो भी ये तो भी फिलहाल हमारी file जो हैouter हमारे phone में है लेकिन अब हम इसको transfer करेंगे हमारे पेंड्राइव में तो दोस्तो तो दोस्तो लेफ्ट साइट में जो आप्शिन से वहाँ पर आपको जाना है आप जाएए सेव एज में और उसके बाद आप इसको आपके फोन के डिवाइस में ही अटेज कर लीजिए डोक्यूमेंट में आप सेव कर सकते हैं या जहां पर भी आपको याद रहे सूटेबल रहे वहाँ पर आपको आपके डिवाइस में ये फाइल को सेव कर देना है जब आप आपके फाइल को सेव कर देंगे उसके बाद में ही तुरंद ही आप फाइल मेनेजर में जाएए Ft Rules की जो File है वहां पर Save है, File Open हो चुकी है, आप Open नहीं करेंगे तो भी चलेगा, बस आपको यह करना है कि File को Select करना है, More में जाना है, Copy करना है, और इसको USB Drive में टेस्ट करना है, इस तरह से, यह दूसरी बार हो गई मेरी File Save, तो बस इतना है, आपकी Pen Drive में आपकी File Save है, इस त परा से आप कोई भी Hard Copy के Text को Sock Copy में अपने Pen Drive में ले सकते हैं, Thank You तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ, आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, और पास में जो बैल आइकन है, उसको आप प्लीज प्रेस कीजिए, ताकि जब भी में नया वीडियो डालूँगा, तो आपको notification मिल जाए, अगर आप यही वीडियो आपके friends के साथ share भी कर सकते हैं, क्योंकि कहते हैं कि ज्यान बातने से बढ़ता है, so keep learning, keep growing, thank you for watching once again.